तो नेशनल इंकम पर आज हम जिस टॉपिक पर चर्चा करेंगे आज हम चर्चा करेंगे रेजिदेंशल स्टेटस पर और रेजिदेंशल स्टेटस पर डिसकसन करने के साथ साथ आज हम अगर आप इसको अच्छे से कवर कर पाए समझ पाए तो हम जो है NFIA के बारे में भी बात करेंगे Net Factor Income from Abroad के बारे में भी बात करेंगे चलिए करते हैं स्टार्ट सबसे पहला कोशन आपके माइन में यही आता है कि सर रेजिजेंसल स्टेटस किसे कहते हैं दिखेगा आपको सबसे पहले दो चीजों में करना पड़ेगा एक सिटिजेंशिप एक अलग चीज होता है और रेजिजेंसल स्टेटस एक अलग चीज होता है ठीक है रेजिजेंसल स्टेटस का मतलब क्या हुआ निवासी ठीक है तो निवासी एक अलग अबधारना है और आपका जो है नागरिक एक अलग अब्धारना है बेरे बात आप समझने के यहाँ पर कोशिश करें क्लियरे जी एक्जामपल के लिए कुछ बातों को समझते हैं जैसे कि डैलीम के अंदर आपने यहाँ पर यह देखा होगा कि कुछ लोग जो है तिबती जो कि चाइना से आप क्या सकते हैं आएवे हैं जो कि मॉनिष्ट्री शॉप खुली हुए डैली में मॉनिष्ट्री इनको जो है यहां के गौर्रमेंट ने रहने के लिए अपना गुजारा करने के लिए जो है एक दुकान जो है वो अलोट करती तक यह अपना जो पालन पोशिंग कर पाएं तो वो हमारे नागरिक तो नहीं है लेकिन वो यहां पर अब निवास करते हैं यहां पर उनको जो है वो अर्निंग करते हैं यहीं पर उसको एक्सपेंस कर देते हैं और अपना जो है पालन पोशिंग वो इसी धरती पर करते हैं तो भले ही वो हम जैसे नहीं दिखने बाले ह भले ही वो उसका जनम इस धरती पर नहीं हुआ है लेकिन वो अगर हमारे देश में निवास करते हैं, रहते हैं, आय का सोर्स हमारा देश ही है उनका और खर्च भी वो इसी देश में कर देते हैं तो इस तरीक और वो एक साल तक ऐसा कर पा रहे हैं यसा नहीं कि आज कमाया कहलाएगा हाँ मैं मानता हूं कि वो नागरिक नहीं हो जाता है नागरिक तो वो होता है जिसको हमारे देश्क में हमारी सरकार चुनने का अधिकार होता है वो हमारा जो है वो हमारा नागरिक होता है मतलब जो वोट करता है वोटिंग करता है लेकिर वो लोग जो एकनॉमिक प पासे दोनों चीज़ें आप नागरिक भी हैं और आप निवासी भी हैं दोनों ही चीज़ें लेकिन नागरिक और निवासी दोनों अलग-अलग बाते होती हैं यहां पर मैं citizenship की बात नहीं कर रहा हूं यहां पर मैं बात कर रहा हूं रेजिजेंसल स्टेटस की मैं बात कर रहा हूँ एक्जामपल के लिए आप जरा इस चीज को समझने की कोशिश कीजिए अब देखेगा जरा इस बात को आप समझेए यहां पर भले ही यह इंडिया और इजन के लोग हैं जैसे आप देख पा रहे हैं यह देखेगा भले ही यह यह जो है इनडिया और समें के लोग है नागरिक भारत कहिए लेकिन अपे भारत में नहीं रहते हैं यह बहार रहते हैं वहीं कमाते हैं और इन्होंगे छोई पर ने गहीं ऋनके इस पर पर रहते जो हैं यह जहां जिस-क घुकiblि तो यह यूके के ही रिजिंस कहलाएंगे और उसी तरीके से यह देखेंगे आप साथ अफरिकान जो भले ही मैं मानता हूं हमारे देश में मानलो इन्होंने जनम नहीं लिया चीक है लेकिन अब इसी देश में आकर के रहते हैं और आए का जो है सोर्स इंकम का सोर्स और लिया वो भी हमारे रिजेंशन के अंदर नहीं आ रहे हैं तो आपको इस बात को समझेना होगा कि रिजेंशल स्टेटर्स का मतलब यह नहीं है कि आप देख करेंगे कि हम जता दिखता है तो इस बात पर निलभर करेगा यह इस चीश पर डिपेंड करेगा कि वह अगर एक स साल कोई भी वैक्ति कोई भी विसेश कोई भी परसन एक साल जिस देश में रहता है कमाता उसी देश में है खाता उसी देश में है खर्च उसी देश में करता है वह वैक्ति उस देश का रिवासी कहलाएगा मेरी बात समझे या नहीं समझे आप क्लियर है इस बात को आप समझ अब आप बताएगा कि नेशनल इंकम जब हम कैलकुलेट करते हैं तो एक तो मैंने लास्स ट्रास में आपको बताया था को फ्रीली मूव कर सकते हैं वो जगह हमारा नहीं कर सकते हैं और हम एसा विदेशों में कर पा रहे हैं तो हमारे नहीं को समझा है कि डोमेस्टिक इंकम के अंदर वो जो कि हमारे डोमेस्टिक टेरिट्री पर जननेट होगा कोने कमाने वाला उसको छोड़ो भूलो जो हमारे डोमेस्टिक टेरिट्री के ऊपर जो इंकम जननेट होगी वो डोमेस्टिक इंकम हो जाएगी चाहे एक साथ अफरीकन आता है किर्केट खेलता है मैन अब दा मैच लेके जाता ह प्राइज मिलता है फ्लाइट पकड़ा और अपने देश साथ अफरीका चला गया लेकिन वह हमारे डोमेशिक टेरी ट्री पर इंकम जन्रेट हुई हम उसको बलेगा भी या हमारे डोमेशिक इंकम है यह हमारे जीडीपी है यह तो गल्द बात हुई है नहीं हुई तो जीडी अंडर जो कि इंडिया के दर अधिक इंडर है तुछ इंडिया के नंदर है तुन को सब्स्व कि एंडिया गोस को चलड़ों आपके इंकम शामिल हम नहीं करेंगे क्यूंकि हमारे डोमेश्टिक टेरीटरी पर आपने जन्नेट नहीं करी तो आपको जीडीपी के बारे में पता था कि वहां पर वह स्पेस जहां पर हम अपने गुड्स कापिटल पर्सटन को फ्रीली मूँव कर सकते हैं वह स्पेस हमारा क्या होगा domestic territory होगा और उस पर जो income जनेट होगी अगर हमारे domestic territory पर यहां पर मैं कहां की बात कर रहा हूं कहां इंकम जन्रेट कर रहा है यह मैंटर करेगा तो जी डीपी में कहां आए का सरजन हुआ है जी डीपी में कहां पर इंकम जन्रेट हुई है यह देखा जाता है जब भी जी डीपी कैलकुलेट किया जाता है और नेशनल इंकम जब भी कैलकुलेट किया जाता है तो यह देखा जाता है कहां पर है वो छोड़ो किसने किया है कौन है करने वाला अगर हमारा residence है तो वह हमारा national income में शामिल होगा पता लगा GDP बिलकुल अलग है नेशनल income बिलकुल अलग है तरी बात समझे नहीं समझे लोग बाएग यूटूप पे लोग जिन्डोरा पीट रहते है जीडिप नेशनल income बात कर रहे हैं यारा जल्दी करें प्यारे बताइए इंकम मैं बात कर रहा हूं नेशनल इंकम की तो क्या मेंटर करता है इंकम कौन जन्नेट कर रहा है और कौन का मतलब क्या हुआ हमारे है रिजिजेंशाल अब आपको पता कि किसी भी देश का मैं निवासी होने के लिए रिजिजेंश्य स्टेटस पाने के लिए आप एक साल उससे उपर उस देश में होना चाहिए और उसका इंकम का सोर्स और एक्स squand पर दिचर उसी कंट्री में होना चाहिए तो आप उस देश के रिजेंस हो जाएंगे अब यह मत सोचेगा यहां पर मेरे बात समझेगा एक डॉक्टर है वह गया चाइना इलाज करके वापस बाबस लोट करके आ गया उसको पैसा चाइना से मिला है तो बताएए वह डॉक्ट दिचर उसका यहां सब्सक्राइब को समझे आप अससे जहां पर आप एक से ज़्यादा साल के लिए अगर रुकते भी हैं तब आप उस देश के निवासी नहीं बन पाएंगे कुछ ऐसे केस हैं कौन से केस आप मानलो आप भारत के कोई भी जो है नुमाइन मलब कि गवर्रमेंट के कोई भी आप इंप्लोई हो और गवर्रमेंट काम से जा रहे हो सरकार ने आपको तीन साल के लिए भेज दिया अमेरिका तो अब एक साल से उपर तो आप रुप गए वहीं पर आप जो है खर्चा भी कर रहे हो लेकिन सरकार के काम के परपस से गवर्रमेंट ने आपको दूसरी कंट्रे में भेजा है अब वहां पर आपके साथ में कंडिशन ही लागू होती है आप कितने भी साल रह लो आप उस देश के रिजिंशल नहीं होंगे आप अपने ही देश के रिजिंशल बने रहेंगे आप अपने ही देश के सिडिजन बने रहेंगे मेरी बास समझे अब आर्मी है मान लिजे यूएसे ने अपनी आर्मी को जो है इरान इराए इन सब जगह पर जो है अफगानिस्तान में काफी वह दस व साल से उन्होंने लगा रख्थ तहाँ अब क्या हुआ आर्मी है अमेरिटा का एक साल होते ही बोलेगा अच्छा एक साल हो गया अब तो मैं डिशनासितल अफगानिस्तान का हो गया हूँ अब वह अपने ही देश का रहेगा, चाया भारत का कोई ambassador कहीं पर कितने साल रह जाए, चाया भारत का कोई army कहीं पर कितने साल किसी mission से रह जाए, या कोई काम करे, कोई project पर काम करे, तब भी वो चीज़े नहीं होगा, दो case बता दिया मैंने, तीसरा, हमारे यहां के students, अगर कहीं पर 5-5 साल की पढ़ाई कर रहे हैं, इसका मतलब यह नहीं, वो वहां के residential हो गए, तो कुछ cases ऐसे हैं, जहां पर अगर आप एक साल से उपर रह भी जाओ, तब भी आपको residential status उस देश का नहीं मिलता है, मेरी बास समझें या नहीं समझें? क्लिर है? जी, एकनामी पॉइंट अभी से, वो हर, वो इसके बाद कि कब उसको status देते हैं, एकनामी पॉइंट अभी से मैं बात कर रहा हूं आपको, वन इयर का आपको residential status के लिए, national income के अंदर calculate करने के लिए, वन इयर का time period देखते हैं, उस परसंद का. आपको आया या नहीं आया, बताए ज़रा हाँ और ना, क्लिर जी, कोई doubt है, तो पूछे, तो चलिए, ज़रा थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, फिर आगे बढ़ लेते हैं, देखें, explain the concept of normal residence, normal residence, normal residence of a country refers to an individual or an institution, who ordinarily resides in that country and whose center of economics interest, center of economic interest का मतलब की, earning भी वहीं से हो रहा है, खर्चा भी वहीं हो रहा है, interest also lies in that country, normal residence includes both individual and institutions, क्या कर रहा है, the residential lives or is located within the domestic territory and the residence carries out the basic economic activities, earning, spending, clear है नो, accumulation from that location, तो वो उस देश का क्या हो जाएगा, वो residential status को मिल जाएगा, क्लियर है जी, following are not included under the category of normal residence, foreign tourist and visitor who visit a country for, मेरी पास समझे, recreation, holiday, medical treatment, study, sports, conference, etc., इस case में हमारे residence, कभी नहीं हो सकते, या ना तो हम किसी के residence status होंगे, क्लियर है, foreign staff, embassies, भारत में कितने भी साल रहले, वो अपने देश की residential status उनको मिलेगा, कोई भी officials, diplomates and members और इसी तरीके से armed force, international organization like UNOWH, अब international organization में कोई employee काम कर रहा है भारत में तीन साल से, वो हमारे भारत का residential status उसको नहीं मिलेगा, मेरे बात समझे, समझे, यह कुछ specific cases हैं, क्लियर हैं, employee of international organization are considered as the residential of the countries that which they belong, अगर आप international organization में काम कर रहे हो, मान लो आप WHO में काम कर रहे हो, कोई भारत का ही नागरिक है, तो आप 5 साल भी आप इदेस में रहें, लेकिन आप भारत का ही residential कहलाएंगे, आप हाँ residential नहीं मन सकते हैं, clear हैं? However, if the employee are working for more than one year in such international institution, that they become the normal residential, a country in which such institutions are located, that means in the given example that American is working in UNO office in India, for more than one year, then he will be treated as the normal residential of India, clear है जी? सब्सक्राइब है आपको? चलिए. अब अपना करो test, identify the following as a normal residential of India, Indian officials working in the Indian embassies in USA, बताएज ज़रा, क्या ये identify the following as a normal residential of India, क्या ये हमारा residential होगा? Indian officials, yes, हमारा होगा, क्योंकि हमारे officers कभी भी, कहीं पर भी कहीं पर कितने में समय काम करें, वो हमारा residential होगे, ऐसा हर देस के साथ में ये apply होता है. A Japanese tourist who stays in India for two months, क्या ये हमारा, क्या ये tourist हमारा residential होगा? ये बिल्कुल भी नहीं होगा. क्लियर है? Indians going to Pakistan for watching the cricket match, क्या ये Indian हमारा residential है? बिल्कुल हमारा है, वो match देके बापस लोट जाएगा. Indian working in the U.N.A. office, located in America for the less than one year. कोई Indian working है, एक साल से कम रहता है अमेरिका में. एक साल से कम रहता है, तो भाया, वो हमारा ही residential status को रहेगा. Indian employee working in WHO, located in India. जाहिट से बात है, कि अगर कोई Indian employee है, जो भारत में located है, तो भाया, वो हमारा residential status रहेगा. तो भारत में कमा रहा है, और भारत में खर्च कर रहा है. हाँ, domestic income में उसके income को शामिल नहीं करेंगे. मेरी बात समझे यह नहीं समझे, चलिए. मैं बहुत सारी बात आप से फिर से repeat करके पूस्ता हूँ. जरह बताएं. मैं बताएं. मैं बताएं. हें गह बताइए जा जी डीपी में सामिल करेंगे अ कि सो जी डीपी में इंड यन ऑ कि इंडियन ऑफिशल वरकिंग इंडन अभीशUE अप्सक्रित इन यूएस और गें GB में विल्कुल सामिल करेंगे क्या योन उमें ने मारे एमगस सी को हमारे जी डी पी हमारे हमारे डों में ज्रीटरी में सामिल करेंगे इसको जबाइए नेश्णल इंकम चांब को यह आपका यास टुक्य वह कमारी रोसल है या निस को मतलब कि हमार राएं वह थेकेऊ न तो अब सवाल है कि वह हमारे रिज always कर से न लिएव चलिए ऑज जैपनीज टूरीस्टाथ स्टें इंडिए फुर तूमांग बताओं कि जैपनीश टूरिट्ट वोस्ते इंडिया फुर टू मन्स एक को जैपनीश फूरी स cinnamon के लिए भारत में रह रहा है कि हमारे fifty में सामिल होगी उसकी income घुम shark और फिर किक मान जाल कुछ कमा आया है हम आपनी धूर हमारी st Она declara amidst कि जिदी जैनिखता है बस यह देंखता है कि कहां इंकम जनुरोः बहने और नेश्टन देखता है कौण ट्रोइव नेर dollar कि आप बात करता है क्या यह हमारा रेंजर्च ₹ जो हमारा Residensaal होगा, जो हमारे Residence होंगे, जो हमारे निवासी होंगे, उसी की आय को हम अपने दास्ट्य में शामिल करेंगे, अपनी करेंगे, ये हमारा निवासी नहीं है, तो इसलिए हमारे National income में शामिल नहीं होगा, बास समझे नहीं सम्झे उप हैं, क्लियर है इंडियन्स गॉइंग टू पाकिस्तान फॉर वाचिंग दा किर्केट मैच चलिए इसको हम बताइए क्या ये हमारा हमारा निवासी है या नहीं है बिल्कुल है और इसलिए हम इसकी इंकम को शामिल करेंगे इंडियन्स फॉस वर्किंग इन यूएन ओ आफिस लोके कि मैंने पढ़ाई था आपको। इसलिए हमारे डुमेस्टिट्रीव का पार्ट नहीं है जीडिवी में शामिल नहीं करेगा लेकिन नेशनल इंका में शामिल होगा नहीं होगा बिलकुल वह हमारा रेजिजेंट्स है कि लिए यस फॉरंड टूरिस्ट विजिटिंग इंडिया फॉरा मंथ टू सीद्ध ताज महल भीजा यह हमारे यह हमारे रेजिजेंट्स नहीं है इंडियां अ मुसलिम स्गोइंग फॉर दा हज इंडिया के जो मुसलिम से वह जा रहे हैं तो जाकरके वापस लौट करके दिवासी रहेंगे तो आज देखते हैं किसका क्या स्टेटस है इस बैसिकली अलेगल कंसेप्ट बेस्ट ऑन दा प्लेस ऑफ बर्थ विए सिटिजेंशिप के लिए देखा जाता है क्या कि कहां पर उसका जनम हुआ और परसन अब दा सम लीगल प्रोविजन कुछ लीगल प है और वेना परसन इस बोन इन इंडिया ही एक्वायर ऑटोमेटिक सिटिजेंशिप ऑफ इंडिया वह हमारे लो उसको अलाव करेगा सिटिजेंशिप एक अलग चीज है दिखे आज चाहिनीस ही और चाहिनीश लिविग इंडिया यह इन ओना जी ओन जिए अंडिया वोर दन वन यर इसान माल रिजिद्ट ऑफ इंडिया बिलकुल होगा इस नॉट अजीजें अशुट ऑफ इंडिजन अफ इंडिया असीजिजिजेंशिप इंडिया इतमीस पीजन ऑफ वन कंट्री एंड एड़ दा सेम टाइम आरेदेंसल अफ अनदर कंट्री क्लियर जी सब्सक्राइब आपको कि एक्स्प्लेइन दा कंसेप्ट ऑफ दोमेस्टिक टेरिट्री बच्चे प्यारे यह हो चुका है हमारा क्लियर है कोई डाउट अभी तक आप अभी बताइए जरा मुझे क्लियर है यहां तक किसी बच्चे को किसी परकार कोई डाउट है तो प्लीज आप ज़रूर पूछे अब समय आ चुका है नेशनल इंकम में अभी तक कुछ त्योरी कुछ समझ पैदा करने की जुरुत थी वह पैदा हो चुकी लेकिन अभी भी आपको एक बहुत अच्छा काम आपको सीखिना अभी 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 में क्या करना है हमें समझना क्या है कि देखिए एक हमारे पास में जी डीपी और हमें जो है सबसे पहले आपको क्या तीन टम समझेंगे हम अभि अभि आपको बिल्कुल नया हो आपके लिए शायद और आपको भी कंफिजिण आपको एनफव यह ऑ्राइज समझना ओगा आपको डेप्रेशिएशन समझना होगा आपको NIT समझना होगा, तीन चीज़ समझना होगा, तीन चीज़ नहीं होगी आपको, net indirect tax, और आपको factor को समझना होगा और आपको market price समझना होगा, यह कुछ बात थे, कुछ terms आपको समझना है, clear है, बच्चे citizenship जैसे आप भारत में आपका जनम भुआ, तो आप automatic यहां के citizen होगे, लेकिन आप अमेरिका जाकर के रह रहे हैं, होई पर कमा रहे हैं, होई पर खर्च कर रहे हैं, और एक साल से उपर समय के लिए आप अमेरिका से इमें ही आप जाकर के अच्छे तरह से रहने के रहे हैं, बस गए होँ आप पर, तो अभी भी आप नागरिक तो भारत के ही रहेंगे, लेकिन अब आप निवासी अमेरिका के हो जाएंगे, तो सवाल यह है, कि आपका citizenship एक अलग चीज होता है, और residential status एक अलग चीज होती है, बड़ी बात समझे, यह चीज़े clear है भई आपको, तो आए इन बातों को अब हम next classes में अच्छे से clear करेंगे, इन बातों को हम अच्छे से वहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे, clear है जी, तो next class में मैं आपको topic क्या cover करवाओंगा, एक तो NFI करवाओंगा, और एक depreciation करवाओंगा, ठीक है, उसके बाद हम फिर factor cost and market price पे एक ही साथ बात होगी, और जहां पर जब बात होगी, तो automatic यह भ बनाना सिखाऊंगा, GDP, NDP, NNP, GNP, factor cost, factor cost, market price, factor cost, जो भी, यह formula बनाना सिखाऊंगा, बस, अगली दो classes, hardly, और उसमें आपके पास तीन class मान लो, आप formula बनाना सिख जाओगे, और उसके बाद फिर हम numerical पे आ जाएंगे, national income के, तब format पढ़ाऊंगा, पहले income method, क्या होता है, उसके बाद उसके numericals की practice करवाऊंगा, expenditure method, numericals की practice करवाऊंगा, validation method, numericals की practice करवाऊंगा, तो अब यह सिलसला अब आपका सुरू हो जाएगा, तो बिलकुल live classes में रहे, बच्चे, live classes का मज़ा लगाने वाला, recording में आपको बाते, चीज़ें डिक्कत करेंगी, हाँ जी, सिक्त जहां आपका जन्म हुआ, अब आप कोई बच्चा, हाँ जी, IVPS का हो गया है, देखिएगा, अब आप यह सोचेंगे सर, कि मान लो कि हमें अमेरिका के सिडिजन से चीए, तो कोई बेबी घर में है, जो की जन्म लेने वाली है, हम उससे पहले अमेरिका चले जाएंगे, और तो वहाँ पे उसका जन्म हो जाए, देर ऐसे अलाव नहीं होता है, फ्लाइट में भी एक टाइम पिरेड होता है, किस सिच्चूशन में आप लूब दोह बेचा, दोदिन अच्छ को लगए, वो रिजाल हberry लिजाल ली ग नहीं देखा तो थर्ट क्लास जोर मत करना कुछ सोज में नहीं आएगा पहले दो क्लास देखोगे पुरा मज़ा लोगे इस टॉपिक का पेरे बाद समझें नहीं समझें तो कर दिया है अब मैं उस बैठ में जो बच्चे हैं उनको फॉर्म कैसे फिल ओना है काई से कहां से क्या करना है तियारी कैसे होगी साडबे साड़ ये बताऊगा को अब बार गंटे लेकर बैठोगे क्लेरे जी चले मिलते हैं फिर नेस्ट क्लास में थैंक्यू जी थैंक्यू सो मच एन फाइए पढ़ेंगे नेस्ट क्लास में और आप लोग अपने फ्रेंड्स को बता दें कि यूटूब पे कुछ प्रॉलंस नहीं अभी आ रहे हैं क्लासे डालने वगएरा में हमारे तो खेर यूटूब होता इसलिए है ताके आप फीस समिट करने से पहले एक बार चेक कर लें कि जो आपको पढ़ाय जा रहा है वो आ आप यूटूब पे क्लासेस डालते हैं उसके बाद इस नमिनल फीस जो बहुत नमिनल फीस होता है आप ये मांनकेだ जाह मेंद इंद में इतना नमिनल फिस किसी के एग दिन की, एग दिन की, किसी एक गरीब व॥ेक्ति की, एक रिख्षा चलाने वाले की, अगर हम करेंगे, तो जो स्टाफ है, जो सर्विसीस जिसके आपको नीड होती है, कि सर्वरमारे डाउट सौल हो जाए, सर्वीडियो अप्लोड हो जाए, सच चीजें यहां पर अलम आ रही है तो वो स्टाफ हम नहीं रखेंगे तो फिर वो चीजें आपको और उल्टी पड़ जाएंगे वो आपको जो है वो जो नॉमिनल फीस है वो आपको वो ज्यादा नुक्सान कर जाएगा अगर वो भी नहीं आएगी तो आपके एक्जाम्स कितने डिस्टाब हो सकते हैं तो इतने नॉमिनल फीस लेते हैं तो यूटूब पे और अब शडूल बड़ा बेज़ी और हैक्टिक चल रहा है क्योंकि बहुत बच्चों ने भारी मातरा में इस वार अनलोड हुए हैं उनको समालना और उनकी उरीष को लेना बड़ा टेम को हम सबसे पहले पेड़ पर हमने इस पर लगाया हुए है यूटूब की क्लाशी Iron लगातार आरे यूटूब इसलिए हम अप्रफिशनः बीचा क्लासिस ले रहे है। ठीक है जिर बुक बिलकुल भी कोई सी मतलों जो मैं पढ़ा रहा हूं यही काफी है धानक ना इसी कंटेंट को पढ़ना है बिलते हैं फिर जी नेक्स्ट क्लास में थैंक यू जी थैंक यू सो मच